नमस्कार, मैं हूँ देव जांगिड़। आज हम बात करेंगे कि ज़ूम क्लाउड मीटिंग किस तरह से ज्वाइन करनी है। जैसा कि आपको पता है, अभी जब भी कोई ऑनलाइन मीटिंग करनी होती है या फिर ऑनलाइन क्लास कंडक्ट होती है, तो वैसे तो टेलीकॉन्फ्रेंसिंग के लिए, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के लिए बहुत सारे ऐप्स हैं, लेकिन ज़ूम काफ़ी ज़्यादा यूज़ हो रही है। उसकी एक बड़ी वजह यह है कि इसमें सौ लोगों तक को ज्वाइन करके एक साथ मीटिंग ली जा सकती है। तो इसमें काफ़ी सारी समस्या आती है कि किस तरह से ज्वाइन करना है, एक सिर्फ लिंक से या फिर एक आईडी और पासवर्ड डाल के कैसे ज्वाइन करते हैं। तो दोनों चीज़ें बहुत जल्दी से क्लियर कर देंगे आपको। सबसे पहले आप यहाँ देखेंगे कि जब गूगल प्ले स्टोर पे जाके आप ऐप डाउनलोड करेंगे तो ऐप डाउनलोड करने के टाइम पे ध्यान दें कि यहाँ पे जो लिखा आ रहा है ज़ूम डॉट यू एस, नीचे ये आना चाहिए, तो वही ओरिजिनल है। बाकी हो सकता है कई सारे आपको ज़ूम मिल जाएंगे और नहीं डाउनलोड करें, फर्जी ऐप कोई हो तो उसको नहीं करें, इसी पे करें, राइट। ये डाउनलोड करने के बाद में आप जाएंगे, जैसे आप यहाँ देख सकते हैं इसमें लिखा हुआ, जैसे मैंने आपको अभी बताया था कि अप टू हंड्रेड पीपल, सौ लोगों तक इसको ज्वाइन कर सकते हैं, इसलिए ज़्यादा यूज़ हो रही है ये। उसके बाद में आपको जैसे कोई लिंक शेयर करता है, लाइक यहाँ पे आप देखेंगे तो इस तरह से जैसे व्हाट्सएप से या किसी अलग-अलग मीडियम से आपको लिंक शेयर किया जा सकता है। तो जैसे अगर इस तरह से लिंक आपको डाला जाएगा तो लिंक में भी आपको ध्यान देना है। यहाँ पे देखिए आप कि ज़ूम डॉट यू एस इस तरह से बीच में लिखा आना चाहिए, वो ज़ूम का ही है और ऐसे लिंक पे आप सेफली क्लिक कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। इस पर क्लिक करने के बाद जैसे ही आप क्लिक करेंगे, सीधा सीधा आपके फ़ोन में पहले से ज़ूम एप्लीकेशन डाउनलोड करी हुई है, तो कुछ इस तरह का इंटरफेस खुलता है सामने, प्रिपेयरिंग मीटिंग ऐसा करके आएगा और बीच में एक पॉपअप खुलता है जिस तरह से ये प्लीज़ एंटर योर नेम ऐसा लिख के आता है। तो इसमें आपको क्या करना है, यहाँ पे आप अपना नाम लिखेंगे और जहाँ पे जो ओके है इस ओके को दबा के और सबमिट कर देंगे अपना नाम। और ये नाम आपने एक बार डाल दिया तो अगली बार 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 डालने की ज़रूरत नहीं पड़ती। ये पॉपअप ज़रूर खुलता है लेकिन आपका नाम पहले से जो पिछली बार डाला था वो दिखाता रहता है, तो आप सिंपली ओके कर सकते हैं अगली बार में। इसमें ओके करने के बाद जब आपको नेक्स्ट पेज खुलेगा वो कुछ इस तरह से खुलेगा, ऊपर ये ग्रीन में ज़ूम लिख के आएगा और ये जो फ़ोटो दिख रही है इस तरह से खुलेगा और नीचे आप देखें तो इस तरह से लाइनें दिखाई देती हैं अलग-अलग। यहाँ पे आप देखेंगे तो ये जो ज्वाइन ऑडियो लिख के आ रहा है, इस पे जैसे आप क्लिक करेंगे तो सबसे पहले ज्वाइन ऑडियो के ऊपर यहाँ आप देखेंगे वाईफाई और सेलुलर डेटा इस तरह से लिखा आता है। आपको उस पर क्लिक करना यानी उंगली से उसको टच करना होता है। जैसे ही उस पर आप टच करेंगे तो यहाँ पे ज्वाइन ऑडियो की बजाय म्यूट और म्यूट का ऑप्शन आता है, नीचे म्यूट लिखा आएगा और इसमें वो जो माइक जैसा सिंबल होता है वो दिखने लगेगा यहाँ पे। तो यहाँ से आप अपना ऑडियो है उसको म्यूट कर सकते हैं और अनम्यूट कर सकते हैं, यानी कि अपनी आवाज़ जो है उसको बंद कर सकते हैं, चालू कर सकते हैं। जब आपको होस्ट कहता है अपने आप को म्यूट करने के लिए तो इस पर क्लिक करके आप म्यूट करें तो उस जो कैम जो सिंबल होता है माइक का उसके ऊपर एक क्रॉस का निशान आ जाएगा इस तरह से और नीचे अनम्यूट लिखा आएगा। तो अब आप अगली बार अनम्यूट करेंगे तो इस पर क्लिक करके अनम्यूट कर सकते हैं। दूसरा है कि आपका जो वीडियो है, यहाँ आप देख रहे हैं स्टार्ट वीडियो, तो वीडियो स्टार्ट करने के लिए आपको इसके ऊपर क्लिक करना है, फिर ये जो रेड क्रॉस कर रखा है ऊपर वो हट जाता है और आपका वीडियो स्ट्रीम होने लगता है। आपके होस्ट है वो सामने से वीडियो देख सकते हैं। अगर आपको वीडियो बंद करना है तो यहाँ से वीडियो आप बंद भी कर सकते हैं। दूसरा एक यहाँ पे आप देखेंगे टोटल ये जो दिखाई दे रहा है यहाँ पे पार्टिसिपेंट्स, तो इस पर क्लिक करके आप देख सकते हैं कि कौन-कौन आपके टोटल इस मीटिंग में या इस क्लास में लोग जुड़े हुए हैं, राइट। इसके बाद में ये जो थ्री डॉट्स दिखाई दे रहे हैं, इन थ्री डॉट्स पे क्लिक करके अगर आपको होस्ट को आपने होस्ट हो सकता है कि होस्ट ने आपको म्यूट कर रखा है, या आप अगर क्लास ले रहे हैं तो हो सकता है आपके टीचर ने आपको म्यूट कर रखा है और आप कुछ बता नहीं पा रहे हैं, ऐसी समस्या आती है तो इन थ्री डॉट्स पे क्लिक करके और चैट का ऑप्शन आता है, उसमें आप डायरेक्टली चैट कर सकते हैं। चैट में क्या होता है, अगर होस्ट ने सबको परमिशन दे रखी है तो एक दूसरे से भी बात कर सकते हैं, अगर परमिशन नहीं दी हुई है तो आप सिर्फ होस्ट से अपनी बात कर सकते हैं, चैट कर सकते हैं। ये ऑप्शन यहाँ पे आते हैं, ठीक है। उसके बाद में दूसरा ऑप्शन आता है, ये तो मैंने अभी जो बताया उसमें सीधा-सीधा आपके साथ लिंक शेयर किया जाता है, उस लिंक पे क्लिक करके आप सीधा ज्वाइन कर लेते हैं। इसमें आपको लिंक वाले माध्यम से ज्वाइन करने के लिए कोई sign up, sign in, registration कुछ करने की आवश्यकता नहीं होती है, एकदम अच्छे से समझ लीजिएगा। दूसरा तरीका होता है कि कई बार आपको एक आईडी और एक पासकोड या पासवर्ड जो भी कहें आप, वो दिया जाता है। उस केस में क्या होता है कि कितने बजे मीटिंग होनी है, कौन सी डेट को होनी है, वो पहले से डिसाइड होती है। जैसे मैंने एक एग्जांपल के तौर पे यहाँ पे रखा है, आप देख सकते हैं कि ये जो मीटिंग है 25 मई को एक पी एम, वन पी एम पे होनी है, ठीक है। तो इस तरह से फिर इसकी मीटिंग की जो आईडी बन जाती है और आईडी के साथ साथ इसके अंदर नीचे आप देखेंगे तो पासवर्ड होता है। यहाँ आप देख सकते हैं ये इसकी आईडी है और जो आईडी है ये हमेशा 11 डिजिट का एक नंबर होता है और ये इसका पासवर्ड है जो कि अल्फ़ा न्यूमरिक यानी कि उसके अंदर नंबर भी होते हैं और अल्फ़ाबेटिक जो अल्फ़ाबेट्स हैं वो भी होते हैं, ये मिक्स होता है। ये अगर आपको दिए हुए हैं पहले से तो आपको कैसे ज्वाइन करनी है, उसमें आप क्या करेंगे, सीधा सीधा अपने ऐप पे जाएंगे और ज्वाइन अ मीटिंग, सबसे पहले आपको ब्लू कलर में दिखाई देगा ज्वाइन अ मीटिंग इस तरह से लिखा हुआ, इस पर आप क्लिक करेंगे तो फिर आपको नीचे यहाँ पे मीटिंग आईडी डालने को मिलेगा। मीटिंग आईडी डालने के बाद में आईडी डालेंगे, पासवर्ड डालेंगे और यहाँ पे जैसे आप देख रहे हैं इधर अपना नाम डालेंगे, यहाँ मीटिंग आईडी और इसके नीचे आएगा पासवर्ड डाल देंगे और ये डालने के बाद सीधा सीधा इस पर ज्वाइन पे क्लिक करके आप ज्वाइन हो जाएंगे। यहाँ अगर ज्वाइन होते हैं तो भी सेम टू सेम ऊपर जैसा मैंने आपको दिखाया था वैसे के वैसे इंटरफेस आपके सामने खुलेंगे। नाम आपने पहले से डाल दिया तो सीधा ये वाला पेज आ जाता है। यहाँ से आप वाईफाई स्ट्रोक सेलुलर पे क्लिक करके और ज्वाइन ऑडियो कर सकते हैं, स्टार्ट वीडियो कर सकते हैं। तो ये एक बहुत ही सिंपल तरीका है, बट अगर किसी को प्रॉब्लम आ रही हो तो इसको देख के आप आराम से कर सकते हैं। आई होप ये इसे समझ में आ गया होगा। फिर भी कोई दिक्कत हो, प्रॉब्लम हो तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें। Thanks for watching. जय हिंद, जय भारत।